Jabalpur में हुए ordnance factory में धमाके से जुड़ा हुआ बहुत बड़ा अपडेट सामने आ गया है। बहुत बड़ी जानकारी आ रही है, इस जानकारी को आपको बताते हैं। दरअसल धमाके के बाद की तस्वीरें सामने आई हैं, जिसमें आप ये महसूस कर सकते हैं कि कितना भयानक ये विस्फोट था, कितना बड़ा ये ब्लास्ट था, जिसमें दो लोगों की मौत हुई। ordnance factory धमाके से जुड़ा हुआ बड़ा अपडेट आपको बता रहे हैं। धमाके के बाद की तस्वीर सामने आई है। चारों तरफ मलबा फैला हुआ दिखाई दे रहा है, चारों तरफ। धमाके के बाद का मंजर आपको दिखा रहे हैं। धमाके से एफ सिक्स सेक्शन की बिल्डिंग धराशायी हो गई। बम चेक करने के दौरान यह हादसा हुआ था और इस हादसे में दो कर्मचारियों की मौत की पुष्टि भी हुई है। कई कर्मचारी घायल हैं जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया। तस्वीर आप देखिए, ये तस्वीर आप देखिए और तस्वीरों से अंदाजा लगाइए कि ये विस्फोट कितना जबरदस्त था, भयानक ये विस्फोट जिसमें आ, दो लोगों की जान चली गई, कई लोग घायल हो गए। ordnance factory का ये पूरा मामला Jabalpur से तस्वीरें दिखा रहे हैं। पूरे मामले की जांच के लिए कमेटी बना दी गई है। महाप्रबंधक आर के गुप्ता की अध्यक्षता में कमेटी बनी है जो इस पूरे मामले की जांच पड़ताल करेगी। लेकिन तस्वीर आप देखिए, मंजर समझिए, महसूस कीजिए कि ये ब्लास्ट कितना जबरदस्त रहा होगा। सबसे बड़ी बात यह है कि हादसे में अलेक्जेंडर टोपो जो कर्मचारी था उसकी घटनास्थल पर मौत हुई। वहीं रणवीर कुमार की निजी अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हुई। दोनों नाम सामने आ चुके हैं कि किसकी जान गई है। अलेक्जेंडर टोपो का सेक्शन सिक्स के आसपास नौ हिस्सों में शव मिला है। आप समझिए कि कितना भयानक ये ब्लास्ट था कि कोई बॉडी नौ हिस्सों में मिली है, यानी परखच्चे उड़ गए। इतना जबरदस्त ये ब्लास्ट हुआ और धराशायी पूरी बिल्डिंग हुई जिस, जिसकी खबर हम आपको बता रहे हैं। चौबीस घंटे पहले लगभग ये हादसा हुआ था और अब तस्वीरें सामने आई हैं। ब्लास्ट के बाद की तस्वीर आप देखिए, जहां पर आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा ये हादसा। मलबे में वहां पर आ, कुछ सामान दिख रहा है। इस घटना में उमेश मौर्य, प्रवीण दत्ता, कृष्णपाल, एस के मंडल, रिपु कुमार, साइमन एंथोनी और गौतम कुमार, रामबिहारी, प्रदीप साहू, अभिषेक आनंद और राहुल सिंह समेत दो कर्मचारी घायल हुए हैं घायल हुए हैं। अब सबसे बड़ी बात यह है कि आपको दो तस्वीर दिखाते हैं, दो तस्वीर आपको दिखाते हैं। एक तरफ जहां पर ब्लास्ट हुआ वहां तबाही का मंजर और दूसरी तरफ अधिकारी कर्मचारी जब मौके पर पहुंचे तो तुरंत राहत और बचाव कार्य शुरू किया गया। इस पूरे मामले को लेकर हाई लेवल मीटिंग की गई और एक कमेटी भी बनाई गई है जो जांच पड़ताल करेगी। तो तबाही का मंजर आपको दिखा रहे हैं, उधर जांच पड़ताल अधिकारियों की शुरू हो चुकी है, क्योंकि ordnance factory में यह धमाका हुआ। संवेदनशील ये जगह है, यहां पर हथियार बनाए जाते हैं सेना के लिए और वहां पर यह विस्फोट होना अपने आप में बड़ी खबर है। और जिस तरह से एक कर्मचारी के नौ हिस्सों में डेड बॉडी मिली है तो आप सोचिए कितना बड़ा ये विस्फोट था। हमारे साथ दुर्गेश साहू जुड़ गए, सीधे उनकी तरफ रुख करते हैं। दुर्गेश, तस्वीर हम देख रहे हैं, भयानक तस्वीर सामने आई है, मंजर दिखाई दे रहा है, महसूस किया जा सकता है कि बड़ा विस्फोट था, इसलिए दो लोगों की जान भी गई है और कई लोग घायल हुए हैं। क्या अपडेट है इस पूरे मामले में, बताइए।
आल बिल्कुल विवेक, देखिए 24 घंटे हो चुके हैं इस हादसे को लेकर, लेकिन जो तस्वीरें हैं वो दहला देने वाली हैं, क्योंकि जिस तरह का विस्फोट हुआ था उसके बाद अंदाज़ा ये लगाया जा रहा है और लोगों का ये कहना है कि 6 किलोमीटर के दायरे में तो ऐसा लगा जैसे भूकंप आ गया हो। और उसके बाद से ही लगातार फैक्ट्री प्रबंधन इस पूरे मामले में जाँच पड़ताल पर जुटा हुआ है। एक उच्च स्तरीय जाँच कमेटी बना दी है, यहाँ तक कि आला अधिकारी जो सीएमडी हैं वो भी आज jabalpur आए हुए हैं। और इसके साथ साथ इस समय वो तस्वीरें आपको दिखाऊंगा जहाँ पर तमाम जो फैक्ट्री के कर्मचारी हैं वो यहाँ पर आए हैं। जो, जो कर्मचारी कल घायल हुए थे इसी हॉस्पिटल में एडमिट थे, उनमें से एक की जो है मौत हो चुकी है और जिसके बाद से तमाम फैक्ट्री कर्मचारियों में रोष भी है और एक तरीके की शोक की लहर भी है, क्योंकि ये तमाम कर्मचारी जो है एक परिवार की तरह होते हैं।
हम्म दुर्गेश, अगर संभव हो तो कर्मचारियों से बात कीजिए और कल के मंजर को उनसे बेहतर कोई नहीं बता पाएगा।
बिल्कुल मैं कोशिश करता हूं, क्योंकि देखिए विवेक, इस समय वो तस्वीरें मैं आपको दिखा रहा हूं जब जो जो कर्मचारी हैं जिनकी मौत हुई है उन्हें जो है बाहर लेकर आया जा रहा है। और चूंकि कि बेहद संवेदनशील ये मसला होता है, शोक की लहर है तमाम कर्मचारियों में, दुखी हैं क्योंकि उनके साथ काम करने वाले जो कर्मचारी हैं वो अब इस दुनिया में नहीं रहे।
जी
तो ऐसे में आप ये तस्वीरें यहाँ पर देख सकते हैं कि बड़ी संख्या में तमाम जो फैक्ट्री के कर्मचारी हैं वो यहाँ पर अस्पताल में सुबह से ही मौजूद हैं।
हम्म
और चूँकि आला अधिकारी हैं, जो फैक्ट्री प्रबंधन के जो आला अधिकारी हैं वो भी यहाँ पर आने वाले हैं और वो जल्द ही वो जो घायल हैं उन कर्मचारियों से भी बातचीत करेंगे। लेकिन जिस तरह की स्थिति कल फैक्ट्री के अंदर बनी और फैक्ट्री के बाद जिस तरह के हालात सामने आए हैं उसकी कहीं ना कहीं तमाम कर्मचारियों में रोष भी है, क्योंकि देखिए फैक्ट्री में ये पहला हादसा नहीं हुआ, इसके पहले भी कई तरह के ऐसे हादसे हो चुके हैं जिनमें इन्होंने अपने साथियों को या तो गंवाया है या फिर वो कहीं ना कहीं गंभीर अवस्था में चोटिल हुए हैं।
जी
इसके बाद इसीलिए ये हादसे पर तमाम तरह के सवाल भी उठते हैं और सवाल इसलिए भी उठते हैं क्योंकि जिस तरह की स्थिति हर बार फैक्ट्री के अंदर बनती है उसमें तमाम कर्मचारी रोज़ाना अपनी जान हथेली पर रखकर फैक्ट्री के अंदर जाते हैं और भारतीय सेना के लिए वो घातक हथियार बनाते हैं।
बिल्कुल दुर्गेश, बेहद संवेदनशील ये पूरा मामला है, गमगीन है साथी कर्मचारी अपनों को खोने का दुख साफ तौर पर दिखाई दे रहा है।
ऐसे में अब तमाम कर्मचारी जो है यहाँ पर मौजूद हैं। कोशिश करूँगा मैं किसी से बातचीत करने की।
आप नजर बना के रखे रहे दुर्गेश, लौटेंगे अपडेट के लिए। फिलहाल के लिए शुक्रिया आपका हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो jabalpur में हुआ ब्लास्ट, जहां पर दो कर्मचारियों की मौत हुई है, कई कर्मचारी अभी भी घायल हैं जिनका अस्पताल में इलाज चल रहा है।